आपका स्वागत है मेरी यूटूब चैनल टॉप आयरवधिक टिप्स में दोस्तों आज मैं आप सभी को 3D एनिमेशन के जरिये अनुलूम बिलूम प्राणायाम करने के बारे में विस्तार से समझाऊंगा दोस्तों सबसे पहले आप सुबह सुबह खाली जगह में चटाई बिचा कर बैठ जाएं जैसा की वीडियों में दिखाया जा रहा है दोस्तों नियमा नुसार इस आशन को दाहीने तरफ से सुरू किया जाता है और दाहीने तरफ से ही इसे खत्म करते हैं सबसे पहले दाहीने हाथ के अउठे से दाहीने नाथ के छिद्र को बंद करना है बाए नाक के छिद्र से सांस को अंदर की तरफ भरना है सांस पेट से सीने की तरफ आना चाहिए अब दाहिने हाथ के ही मध्मय और अनामिका उंगली से बाए नाक के छिद्र को बंद करते हुए अंगुठे को दाहिने नाक के छिद्र से हटाएं और सांस को बाहर धीरे धीरे छोड़ें इसके बाद दाहिने छिद्र से ही सांस को अंदर की तरफ भरें जितना देर तक सांस को रोक सकते हैं रोकें और अंगुठे को दाहिने छिद्र पर रखते हुए पाएं छिद्र से अंगुली हटा लें और धीरे धीरे सांस बाहर छोड़ दें अब पुनह इसी छिद्र से सांस अंदर भरें और जितना रोक सकते हैं रोकें अब अंगुलीओं से इस छिद्र को बंद करते हुए अंगुठे को हटाएं और सांस छोड़ दें यही प्रक्रिया आपको पांच मिनट तक करना है दोस्तों जब आप सांस अंदर की तरफ भरते हैं और उसे छोड़ते हैं तो आप चार की संख्या तक रोकने की कोशिश करें एक, दो, तीन, चार और अब सांस बाहर छोड़ें और सांस को भरने और छोड़ने की प्रक्रिया इतनी सहज रखें की इसकी आवाज खुद को भी न सुनाई दे दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं की अनुलोम भिलोम प्राणायाम करने से हमारे सरीर की 72 करोण 72 लाथ 10,210 नाडियों की सुद्धी होती है इसलिए इसे नाडि सोधक प्राणायाम भी कहते हैं इससे सरीर स्वस्त्य आभा में वसक्तिसाली बनती है